हेलो फ्रेंड्स, मैं सरिता डावरा। आज मैं आपके लिए ये दो कलर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डालिए, लेडीज़ cardigan पे डालिए, बच्चों के sweater पे डालिए और बच्चों के Frock पे डालिए, बहुत सुंदर लगेगा। ये मल्टी कलर में बन जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। मैं इसको मल्टी कलर में भी एक बार बना के दिखाऊंगी। देखिए यहाँ पे एक कलर, यहाँ पे फिर से चेंज कर देंगे, यहाँ फिर से चेंज करेंगे, यहाँ फिर से चेंज करेंगे, तो बहुत सुंदर खिल के आता है ये डिज़ाइन। ये इसकी राइट साइड और ये इसकी रॉन्ग साइड। अब देखिए बनाने में भी आसान है, मैं अभी इसको बना के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने फंदे डाल लिए और इसमें जो फंदे डलेंगे वो टू के मल्टीपल में डलेंगे, टू के मल्टीपल या इवन नंबर में डाल लेंगे हम फंदे। और अब और इसमें ये बॉर्डर के बाद दो बेस सिलाइयाँ इसमें उसी कलर की हमें देनी पड़ेंगी जिस कलर का ये बॉर्डर होगा। तो जैसे मान लो यहाँ से इस धारी के बाद मैंने दो इसी कलर की सिलाइयाँ बना ली हैं। तो अब यहाँ से डिज़ाइन शुरू हो रहा है, पहला फंदा और यहाँ से हम कलर चेंज करेंगे। ये देखिए, ये एज वाला फंदा हमने बना लिया इस कलर का और एक फंदा अब हम बनाएंगे। यहाँ से डिज़ाइन शुरू हो रहा है, एक फंदा बना लिया और यहाँ से अब एक दो, यहाँ से दो नीचे, ये देखिए ये थ्रेड दिख रहे हैं, यहाँ से नहीं लेना, हमें इन थ्रेड के नीचे से लेना है। यहाँ से दो, एक लूप निकालेंगे और थोड़ा लूज रखेंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर इन दोनों थ्रेड के नीचे से यहाँ से निकालेंगे, लूज रखेंगे, दो फंदे सीधे। ये तीन फंदों, दो फंदों का ही डिज़ाइन है, एक फंदा लूप से निकलेगा और दो फंदे सीधे रहेंगे। एक दो, फिर दो फंदे सीधे और यहाँ से नीचे से निकालेंगे हम। और ये लास्ट के दो फंदे सीधे रहेंगे। ये डिज़ाइन की दूसरी सिलाई, पहला फंदा एज वाला
उल्टा। अब ये हमने जो नीचे से निकाला,
अब ये हमने जो नीचे से निकाला था फंदा, इसको हम स्किप करेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, स्किप किया हुआ फंदा ये जो, ये लूप से निकाला, इसको स्किप करेंगे, स्किप स्किप, और ये वाला फंदा, ये सॉरी स्किप किया हुआ फंदा था, और ये दो फंदे उल्टे लास्ट के। अब देखिए, अब हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई। पहला फंदा एज वाला फंदा है, हम इसको बनाएंगे, आपकी मर्जी आप उतार लीजिए, मैं बनाती हूँ इसको। अब ये एक ये लूप और एक ये फंदा, इन दोनों फंदों को हमने इस सिलाई पे ले लेना है सीधी तरफ से, और इसको फिर अब इस सिलाई पे ले लेंगे। ये देखिए ये ट्विस्ट हो गया, और यहाँ से आगे से इसको बनाएंगे और दूसरा फंदा इसको पीछे से बनाएंगे और ये लूप इसके ऊपर से उतार देंगे। ये देखिए ये वी बन गया। अब फिर ये दो फंदे, इन दोनों फंदों को आगे से सिलाई से लेना है ऐसे, और इस फंदे को फिर से इस सिलाई पे ले लिया और इसको आगे से बनाएंगे और ये फंदा पीछे से बनाएंगे और इसको ऊपर से निकाल देंगे। दो फंदे फिर से लेंगे, ये फंदा फिर इस सिलाई पे लेना है हमें, इसको आगे से बनाएंगे और ये वाला फंदा पीछे से बनाएंगे और इसको ऊपर से उतार देंगे अगेन। और ये फंदा हमने इस सिलाई पे लेना है, आगे वाला फंदा इसको आगे से बनाएंगे और ये वाला फंदा पीछे से बनाएंगे और इसको ऊपर से उतार देंगे। ट्विस्ट एंड दिस वन। और अब हमारी रॉन्ग साइड डिज़ाइन की तीसरी सिलाई, ये पूरी सिलाई उल्टी रहेगी, सॉरी चौथी सिलाई ये उल्टी रहेगी। ये देखिए ये इस तरह से बन गया। अब हमारी ये डिज़ाइन की पांचवी सिलाई, अब हम ये वाला कलर चलाएंगे, येलो वाला कलर।
तो इसमें पहले हमने एक ये वाला एज वाला फंदा, उसके बाद एक फंदा बनाया था और फिर हमने निकाला था लूप से। अब यहाँ पे तीन फंदे बनाएँगे हम। तीन फंदे बना लिए। अब यहाँ से एक, दो नीचे के लूप से निकालेंगे और ये दो फंदे सीधे। इसमें जो वी के ऊपर वाले दो फंदे आएँगे वो सीधे आएँगे और उनके बीच में, दोनों वी के बीच में जो लूप बनेगा वहाँ से हम फंदा निकालेंगे। और ये दो फंदे फिर यहाँ से, अब यहाँ से चेंज हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ये फिर इस ब्लू के ऊपर ब्लू लूप है, ग्रे के ऊपर ग्रे लूप है, बट लूप चेंज हो रहा है तो वो इसी तरह से चेंज हो जाएगा। अब ये देखो पिंक के ऊपर ये वी के अंदर जो दो फंदे बन रहे हैं ये सीधे ही रहेंगे। फिर लूप से निकालेंगे दो फंदे सीधे और ये हमारा एज वाला फंदा। लास्ट सिक्स सिलाई, इसमें सिर्फ हमें लूप वाले फंदे को स्किप करना है, बाकी सब फंदे उल्टे बनाने हैं। अब हमारे डिज़ाइन की सातवीं सिलाई, पहला फंदा सीधा, दूसरा भी सीधा। अब इसमें ये लूप और उससे आगे वाला फंदा जब आ जाएगा तो अब हमें इसको सिलाई पे लेना है और इसको सिलाई पे ले लेंगे और आगे से बना देंगे। ये मुड़ जाएगा फंदा और ये बैक से और ये इसके ऊपर से। फिर दो फंदे और ये फंदा सिलाई पे लेंगे हम और इस फंदे को आगे से बनाएंगे और ये फंदा पीछे से बनाएंगे।
और लास्ट में ये दो फंदे हमारे सीधे आ गए। अब आठवीं सिलाई, ये पूरी सिलाई उल्टी आएगी, सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। ये देखिए, ये इस तरह से एक बड़ा सुंदर सा डिज़ाइन बन के तैयार हो जाएगा हमारा। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया, बताने का तरीका पसंद आया, तो इसको मैक्सिमम शेयर, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.